जै मातादी आज मैं अपके साथ शेयर करने वाली हूँ श्री वैभव लक्षमी ब्रत का था और ये कथा इस परकार है कमला वेहत शुशील और संतोसी प्रवर्टी की स्तरी थी वैभगवान मिश्नु की सच्ची भगती अपने पती सोहनलाल के साथ गाउं में रहते उसने और उसके परिवार ने सधा दुख ही झेले थे तब पती-पत्नी ने आपस में सलहा की और अपने बच्चों को लेकर एक बड़े शहर में आ गए शहर में आकर सोहनलाल ने एक धावा खोल दिया जिससे अच्छी आमदनी होने लगी यह सब श्री नाराने जी की ही किरपा का फल था जो कमला के आराद्य थे सब कुछ ठीठाक चल रहा था मगर कमला को एक ही दुख था कि जियों जियों उसके घर में धन बढ़ता जा रहा था त्यों ते उसके पती की लालसा भी बढ़ती जा रही थी उसने अपने कमाय धन को जुए सट्टे और लाट्रियों में लगान कोठी कार नहीं बनाई तो धिक कार है हमें गाउं छोड़ने पर जब इश्वर की किरपा होगी तो वह इसी काम में इतनी बरकत दे देंगे कि हम यह सब बना और खरीद लेंगे कमला कहती इश्वर क्या किरपा करेगा करंबीर अपने बल पर ही यह सब प्राप्त करते हैं सो दावा कल तक फायदे में चल रहा था वह धीरे धीरे नुकसान देने लगा इसी गम में कभी कभी सोहनलाल दिन में भी शराब पी लेता था जिस फारन उसकी दुकान पर ग्राकों का आना और भी कम हो गया इस पर भी सोहनलाल को कोई समझने ही आए वह विक्री के पैसों से ये लॉट्री खेल लेता और शराब पी लेता घर में पैसा देना उसने बिलकुल बंद कर दिया कमला पैसों का जिक्र करती तो वैं काम मंदा होने का बहाना बना देता डावे का सारा समान एक दुकान से उधार आता था जब दुकानदार को उसके जुए किलत और शराब पीने का पता चला तो उसने भी उधार देना बंद कर दिया धावे के कारीगर भी पैसा ना मिलने के कारण काम छोड़कर चले गए नतिजा यह हुआ कि धावे में ताला पड़ गया अब तो घर में पाका होने लगा तो उसी ने भी नजरे फेर ली आकिर कोई कब तक किसी पर दया कर सकता है रात होने पर बच्चे भूग से बिलख बिलख कर सो गए नशे में दुथ सोहनलाल भी आकर सो गया और बैचारी कमला घर में बने मंदिर के सामने बैटी राद भर आसू बहाती रही उसका फिर्दय बार-बार कह रहा था कि हे नाराण जी यह मुझे किस पाप की सजा दे रहे हैं आप पर भू मेरे परिबार पर आई संकट को टालो आज मेरे बच्चे भूग से बिलखते हुए ही सो गए मेरा पती पतवरस्ट हो चुका है हे लक्षमी पती रक्षा करो मेरे पती को सद्धुद्धी दो इसी प्रकार बिंती करते हुए कब सो गए उसे स्वैम ही पता नहीं चला सुबह जब उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि बच्चे सोए पड़े हैं पती नहाद हो रहा है कमला उसकी नजरें मिली तो उसने सिर जुका लिया फिर कपड़े पहन कर खामोसी से बाहर चला गया कमला हाथ मुधो कर फिर से अपने नारण जी के मंदिर के सामने जा बैटी चहरा गुटनों पर टिका लिया और सोचने लगी कि क्या करूँ बचे उटकर नाश्ता मांगेंगे तो क्या जवाब दूँगी तभी दरवाजे पर दस्तक हुई सेमो को इसी भे दरवाजे तक पहुशी और दरवाजा खोला तो देखा कि एक साधू को अपने सामने खड़ा पाया कुछ विक्षा दे बेटी साधू ने का बाबा मेरे घर में तो अन्ने का एक भी दाना नहीं है पास में एक फोटी कौड़ी तक नहीं है आपको क्या दूँ कहेंकर वह रो पड़ी बेटी तेरे घर में धन पड़ा है अब तु दुखी है साधू ने कहा धन मेरे घर में बाबा अब क्यों मुझे भागी का उपहास कर रहे हैं मैं सच कह रहा हूँ बेटी अपने घर की दिवार पर टंगी नहरण जी की तस्विर के पीछे देख मा तेर बैवलक्षमी की व्रत कथा की पुस्तक है तू मा लक्षमी की सरण में चली जा मा तुझे अवश्य ही किरपा करेगी और तेरा धन धान से घर भर जाएगा मा बैवलक्षमी की पुस्तक हाथ में आते ही कमला के शरीर में जैसे नहीं शक्ति भराई वे बोली बाबा क्या सच मा बैवव लक्षमी मेरी दरिता दूर कर देगी बेटी जहां बैवव लक्षमी की किरपा होती है वहां दुख दरिता निवाश नहीं करती तू पुस्तक में लिखी विधी के अनुसार मा का वृत कर तेरा उधार होगा नारायन नारायन कमला तो अपनी सारी सुध भूत भूलकर पुस्तर के प्रिष्ट पलटने लगी अचानक उसके मन में आया कि यदि घर में धन है तो बाबा को खाली हाथ नहीं भीजना चाहिए मैं अभी उन्हें कुछ दे देती हूँ ऐसा सोचकर जैसे इसने नचने उठाई तो अवाक रह गई अभी छन भर पहले ही तो सादू वावा उसके सामने खड़े थे मगर अब तो वहाँ दूर दूर तक उनका पता नहीं था मगर नारायन नारायन के शब्द अभी वी उनके कानों में गूझ रहे थे कमला हत प्रत सी रहे गई तो क्या नारायन जी मेरे नारायन का संदेश लेकर आये थे जरूर यही बात है सोचती हुई कमला तेजी से पलटकर भीतर आई और दिवार पर टंगी नारायन जी की तस्वीर के बीछे देखा तो सचमुच वहां एक पुराना परस पड़ा था कमला ने उसे खोल कर देखा उसमें सो सो के पाँच नोट निकले खुसी के मारे उसके चेहरा दमकने लगा एक नया उत्सा और फुर्दी आ गई उसके शरीर में जल्दी जल्दी उसने स्नान किया और पुस्तक पढ़ने बैड़ गए पुस्तक में सबसे पहले उसने ब्रत के नियम पढ़े और यह पढ़कर तो उसकी खुसी का ठिकाना ही ना रहा मा बहव लक्ष्मी का ब्रत शुकरवार से आरम किया जाता है यह सैयोग ही था कि उस दिन शुकरवार ही था उसने स्नानादी से निर्वित होका नाराएंजी के सामने ही संकल्प लिया कि भेह मा बैवालक्षमी के 21 वरत करेगी उसके बाद भेह बाजार गई और खाने पीना और पूजा का सामान लेकर आ गई उसने बच्चों को जगा कर उन्हें नहला धुला कर नाश्टा दिया और फिर मा बैवालक्षमी ब्रत कथा कि पुस्तक में लिखे नियमों के अनुसार ब्रत किया सारा दिर में जै मा बैवालक्षमी जै मा बैवालक्षमी का जाप करती रही शाम के समय उसने विदिवत मा का पूजन किया और प्रातना की हे मा नारण जी की आगया से मैंने आज आपकी शरन ली है मेरी मनोती पूंड करना मा मैं के वल इतना चाहती हूं कि मेरे पती को सदबुद्धी आए वे सभी दुर्गुणों को त्याकर फिर से सत्माग पचलते वे अपना काम करे जै मा बैभुलक्ष्मी जै मा बैभुलक्ष्मी ब्रत कधा कहकर उसने बच्चों को चूर्मा का परसाद दिया अपने आस परोस में बाटा फिर पती के जार में पलगे विझा कर बैठ गई रात आट वजज़ का पती आया कमला को यह देकर सुकत आशर हुआ कि आज वह नशे में नहीं था कमला आज तो चमतकार हो गया इश्वर की क्रपासे कल से ही मेरा ढावा फिर से चालू हो जाएगा आज लाला ने स्वैम बुला कर कहा कि यदि मैं शराव और जुए के लाद छोड़ दू तो वह मुझे फिर से आटा डाल आदी उधार दे देगा और कमला मैंने आज से ही कसम खाली कि मैं जीवन में कभी भी सराव और जुए की दरफ नहीं देखूंगा यह सब तुमारे शुप कर मुगा ही चमतकार है नहीं सभी का मनोकामनाई पूर्ण करती है एक बार मां जिससे प्रशन हो जाती हैं उसके जीवन में कभी भी दुख और डड़िता की छाया नहीं पड़ती मगर तुम्हें यह सब बताया किसने मेरा मन रुमान्चित हो रहा है कमला मुझे सब कुछ बताओ आओ स्वामी आओ आओ पहले मा का आशरवाद ले कमला उसे मंदिर के समय पले गई एक चौकी पर श्रीयंतर के समक्ष मां बहुलक्षमी की जोट अभी भी जल रही थी और जल के पात में रखी कटोरी में घर का आखरी गहना कमला की नाक के सोने का कील पड़ा था सोहनलाल जैसे ही माता की जोट के समक्ष आया उसकी आखों से अबर अशुधरा बहन निकली और हाँ जोटकर वै बोला हे मां बहुलक्षमी मैं लोब में फसकर पत ब्रस्ट हो गया था मेरा मैं बिना मेहनत किये धेर सारी दौलत पा लेना चाहता था मैं समझ गया कि मां आपने मुझे मेरे लालच का ही दूसरे दिन सोहनलाल ने अपने दुकान को ज़ाड़ कोच कर साफ किया और उसके पुराने कारीगार भी वापस आ गए और दुपैर होते होते डावा पहले की भाती चलने लगा इसके बाद जब शुकर बार आया तो पती पतनी ने मिलकर मां बहुलक्षमी का वरत किया इस एक साफ़ता में सोहनलाल के घर की इस्थिती तेजी से सुधरने लगी अब सोहनलाल ने लोग लालच त्याकर सब कुछ मा की मरजी पर छोड़ दिया इसी परकार एकिसमा शुकर बार आया तो दोनों ने अपने सगे समंदियों को बुला कर गधा कही साथ करन्याओं का पू कथा के बाद मां से इस प्रकार प्रातना करनी चाहिए है मां जिस प्रकार आपने कमला के मन की मुराद पूरी की ऐसे ही मेरे सभी और सभी वक्तों की मन की मुरादें पूरी करना अपनी शरण में आय की रक्षा करना सब को सुक्समर्दी धन धाने और संतान देना और इस प